नमस्कार दोस्तों, आज सुबह सुबह आप सभी PACL निवेशकों के लिए PACL की एक छोटी सी अपडेट लेकर आया हूँ। उन निवेशकों के लिए जिनका रिफंड अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपये से कम है और उनको अपनी गलती को ठीक करने के लिए एडिट क्लेम का ऑप्शन भी मिला हुआ है, जिसको लेकर आप पिछले पाँच से सात दिनों तक परेशान भी थे, क्योंकि आप अपने एडिट क्लेम को फाइनल करने की तो दूर की बात है, आप अपने PACL की साइट पर PACL का स्टेटस ही नहीं देख पा रहे थे। तो इसी साइट को लेकर आज हम आपके लिए जानकारी लेकर आए हैं। तो चलिए जल्दी से आज की इस अपडेट के बारे में जान लेते हैं, क्या है वो गुड न्यूज़। जैसा कि आप सभी PACL निवेशकों को जानकारी थी कि सेबी PACL refund की साइट पिछले छः से सात दिनों तक बिल्कुल भी काम नहीं कर रही थी। फिर चाहे आप अपना PACL का स्टेटस चेक करने के लिए साइट को ओपन कर रहे थे या फिर आप अपनी गलती को ठीक करने के लिए, मतलब कोई भी निवेशक किसी भी प्रकार का कोई भी कार्य नहीं कर पा रहे थे, जिसको लेकर आप काफ़ी परेशान भी हो चुके थे और जिसके बारे में भी सेबी ने पब्लिक नोटिस जारी करके इसकी जानकारी आप सभी निवेशकों को बता दी थी कि किसी एरर की वजह से PACL की साइट को पाँच दिनों तक के लिए बंद किया जा रहा है और उस पब्लिक नोटिस के बारे में भी हमने अपनी वीडियो में बताया था। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब आप PACL का कोई भी काम PACL की साइट पर कर सकते हैं, फिर चाहे आप अपना PACL का स्टेटस चेक कर रहे हो या फिर PACL के फार्म में हुई गलती को ठीक करें। हालांकि गलती को ठीक वही निवेशक कर सकते हैं जिनको एडिट क्लेम करने का ऑप्शन आया हुआ है और जिनका रिफंड अमाउंट पंद्रह हज़ार रुपये से कम है। और मैंने भी आज सुबह सुबह काफ़ी स्टेटस चेक किए हैं जिसमें साइट एकदम ओके काम कर रही है। हालांकि साइट में कुछ ज़्यादा अपडेट देखने को नहीं मिली जिसकी हम उम्मीद कर रहे थे, क्योंकि एक तो हम अपने स्टेटस में यह देख नहीं पा रहे थे कि हमारा रिफंड अमाउंट कितनी है, जिससे कि हमें अपनी रिफंड अमाउंट के बारे में जानकारी मिल सके। और वहीं जिनका रिफंड अमाउंट अधिक है उनको भी एडिट करने के लिए कोई ऑप्शन ही नहीं आया हुआ है और ऊपर से स्टेटस में गलती को ठीक करने के लिए बोला जा रहा है। और साथ में ही जिनके स्टेटस में लैंड अलॉटमेंट में यस हो गया था या उनको कंपनी की तरफ से प्रॉपर्टी मिल गई है, तो उन निवेशकों के लिए अभी साइट में भी कोई बदलाव नहीं किया गया। तो उन निवेशकों के लिए अभी और भी समय लग सकता है उनका रिफंड वापस मिलने में। फिलहाल के लिए जिन निवेशकों को अभी एडिट करने के लिए ऑप्शन आया हुआ है और उन्होंने अभी तक अपनी गलती को ठीक करके दोबारा से फाइनल नहीं किया है, तो वही अपनी गलती को दोबारा ठीक करके अपने रिफंड के लिए दोबारा आवेदन कर सकते हैं। और यह प्रक्रिया फिलहाल इकतीस जनवरी 2023 तक ही जारी रहेगी। और मैं आपको बता देता हूं कि जो भी आपके फार्म में गलती है उसे आप अच्छे से देखकर ही फाइनल करें, या जो भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है उसे अच्छे से स्कैन करके ही अपलोड करें, क्योंकि रिफंड प्राप्त करने के लिए मौका बार-बार नहीं मिलता और मिलता भी है तो काफ़ी दिनों में ही पोर्टल को ओपन किया जाता है। तो फिलहाल जो भी आप गलती को ठीक कर रहे हैं उसे अच्छे से देखकर ही फाइनल करें। तो यही थी PACL निवेशकों के लिए छोटी सी अपडेट सेबी PACL की साइट को लेकर। मैं आशा करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना न भूलें। आज के लिए धन्यवाद।